एक बार एक गरीब औरत के पडोस में एक बहुत अमीर आदमी रहता था औरत गरीब होने की बावज़ुद हमेशा खुश और सुकुन से रहती थी वो रात को अपना दर्वाता और खिड़की खुली चोड़ दे थी ताकि ताजी हवा आती रहे लेकिन दूसरी तरफ आदमी अमीर होने की बावज़ुद हमेशा हताश रहता वो रात को अपने घर का दर्वाता अच्छे से बन करके सोता क्यूंकि उसे हर वक्त अपने पैसे चोरी होने का डर था औरत का सुकुन देख उसे बहुत जलन होती एक दिन वो बहुत सारे पैसे लेकर औरत के गर जाकर बोला ये रख लो ये तुमारी गरीबी दूर करेगी पैसे देख औरत बहुत खुश हुई पूरा दिन वो खुशी की मारे जुमती रही लेकिन जब रात को वो सोनी गई तो उसे नीन नहीं आ रही थी जल्दी से उटकर उसने दर्वासा और प्रकी बन किया लेकिन फिर भी वो सुकुन से सोनी ही पाई सुबह होते ही वो सारे पैसे लेकर आदमी के पास जाकर बोली मैं गरीब सही लेकिन तुमारे इन पैसों ने मेरा सुकुन मुझसे चीन लिया